नमस्कार विद्यातिमित्रान। Class 10 Mathematics Part 2 Chapter 2 Pythagoras Theorem या मद्याज Practice Set 2.1 मदिल Example 6 बगतौत। Find the side and perimeter of a square whose diagonal is 10 cm. अमाला एक square ग्याल सांगित्तेल है। यह बगा ABCD square आहे। square यह मंदलेवर यह चारही बाजु एकुवल अस्तात। यह तुमालमाईतिये। आनी चारही एंगल 90 डिगरी चास्तात। यह ही तुमालमाईत असलो पाईचे। इर्देची डाइगोनल 10 cm. मा आपनी चासली ला। लेट इच साइड आप square ABCD be x cm. अनी काय मंदलापन। एंड डाइगोनली 10 cm. विच इज गिवन। मग अंगल ADC हा 90 डिगरी होनार। अंगल अपे square। मग यहा ट्राइंगल मदे। आपन्सर पाइथागोरस थेरम यूच कराइचा ठरावला। तर AC चा square is equal to AD चा square plus DC चा square आपनली नार। असा आपनली नार। This is by पाइथागोरस थेरम। AD मंजे x, DC मंजे x, so x square plus x square that is 2x square. So 10 square is equal to 2x square. So 10 square 100, हाट 2 येचा खाली गेतला, अपन्टू, e is equal to x square. मंजे x square is equal to, याला दर 2 ने भागलाता 50, मा आता square root ग्या, येचा square root x, येचा square root, मंजे root मदे 50, मा 50 चे, अपन दर factorization केला, 25 उन्टी 2 आसा factorization होई, मंजे 25 चा square root 5, येचा square root निगत नहीं, मनुंते root मदे त्राइल, अशारितिन, x is equal to 5 root 2, मंजे, side of square is 5 root 2 cm, आता आमाला येच्ची perimeter काडएची, perimeter मंजे परिमिती, परिमिती मंजे 4 ही बाजुंची बेरीच, of square ABCD, म, perimeter of square ABCD is given by what? 4 into side, 5 root 2, मा 4 into 5 root 2, that is 4 5 is a 20, root 2 cm, so side is equal to 5 root 2 cm, and perimeter is equal to 20 root 2 cm. Example number 7, in figure, angle DFE is 90 degree, FG perpendicular to ED, if GD is 8, FG is equal to 12, find number 1, EG, number 2, FD, number 3, EF, in this triangle, this is figure given, या triangle मदे, नीट बगा, हा triangle D, F, E, जो आहे, त्या मदे angle D, F, E, हा जो है, तो 90 चा, which is given, तुसरी गुष्ट, F ची, perpendicular to ED, आसा मला दिलेले आहे, एका द्या, राइट एंगल ट्रैंगल मदे, जर, राइट एंगल मदून, हाइपोटीनिस होर, परपेंडिकुलर टकला जातो, तेवा, आपन, या हाइपोटीनिस चे होना रे दोन तुकडे, त्यांचा प्रोटक्ट हा, या परपेंडिकुलर, सेग्मेंट चा स्क्वेर इतकास्तो, जल आपन मनतो, थेरम आप जोमेट्रिक मीन, मग हाँ परपेंडिकुलर जो आहे, तो एपजी है, त्यांचा स्क्वेर, ये दिकोटु काई, हे हाइपोटीनिस चे दोन सेग्मेंट, जीड़ी आनि EG, तेन्था प्रॉड़क्ट, इस इस बाइ, थेरम आप जोमेट्रिक मीन, मग FG ची किम्मत बारा, तेता वर्ग, जीड़ी आठ, EG माइत नाई, इस तो फाइंड आउट, मग बारा ता वर्ग 1120, हा आठ या 112020 सा खाली आनला, मंजे तुल EG ची किम्मत मिलनार, आठ अने जर्याला भागलता, 18 सा भागलता तो, So, EG is equal to 18, Question number 1, चे हेदाले answer, Now, ट्रेंगल FGD is right angle triangle, यह बक, F G D, हा जो ट्रेंगल है, हा right angle triangle है, आन right angle यह इथ्थ है, मंजे ही तेची हाइपोटीन यह जाली हेतु लमाईती है, मजर आपन यह ट्रेंगल मदे, पाइथागोरस चा थेरम यूच केला, तर F D चा स्क्वेर, is equal to F G चा स्क्वेर, प्लस G D चा स्क्वेर, हेमे आइटलीला, बाइथागोरस थेरम, F D चा स्क्वेर, is equal to F G चा स्क्वेर, प्लस G D चा स्क्वेर, मा F G मंजे 12 तेचा वर्ग, G D मंजे 8 तेचा वर्ग, 12 तेचा वर्ग, 16, 16, 16, यह जाइडिशन केली थी 208 आली, सो F D चा स्क्वेर, is equal to the 208, तर यह 208 ला फैक्टराइच करा, 16 इन्टु 13, 16 इन्टु 13, प्रोड़क्ट इच 208, मग 16, चा स्क्वेर रूट गेतला 4, याचा स्क्वेर रूट निगतनाई, मनु तेर रूट्टु मधि ठेवल, अशयरितिन, F D is equal to 4 root 13, हे question number 2 चा अंसर जाल, नाउ G D plus E G is equal to E D, because E G and D are collinear, बगबर का, G D plus E G is equal to E D, because E G and D are collinear, मनु यादोन सेग्मेंट ची बेरिज, मन्या हा, आसा आपन याटिकन लीला, Tक हाँ, so G D plus E G is equal to E D, बगबर ग़ड़ी 10, G D i 8 E G i 18, यादेशन किली ती यादे 26, मन्ये E D, so E D is equal to 26, हमाल मिलाल, now int Triangle E F D, angle D FE is 90 degree, bhaga, int Triangle E F D, हाट रेंगल, E F D, इंट रेंगल E F D, एंगल E F D is of 90 डिगरी, मदर या मद आपन पाइथागोर सो प्रमें हुआ परल, तर कस हुई, E D च स्क्वेर is equal to E F च स्क्वेर प्लस F D च स्क्वेर, मजे E D च स्क्वेर is equal to E F स्क्वेर प्लस F D च स्क्वेर, बाइपाइथागोर स्थेर्म, E D I 26, E F माइथनाई, F D I 4 रूट थर्टिन, नो 4 रूट थर्टिन चा, जर आमी स्क्वेर केला, तर तो पर याचा स्क्वेर, मजे हाए नारे, 208, हे तुला माइ थे, 26 स्क्वेर दाला, 676, E F स्क्वेर माइथनाई, ते ता स्थेवला, plus 208, हा 208, हा 208, लेफ्ट साइडला, तो हनार मैनस, मजे 676, मैनस 208, विल गिव यू E F स्क्वेर, तो E F स्क्वेर इज एकोड़ तो ही स्क्वेर अलि, 468, मा यह ची परत्फेक्टरिजाशन केल, तत्ते फेक्टरिज होता, 36 इंटु 13, मा 36 स्क्वेर रूट होता, 6 आनि यह स्क्वेर रूट निक अतने, मनू ते रूट मदे लेवला 13, अशेर दिन, अशेर दिन, E F is equal to 6 root 13, a question number 3, तो आंसर दाल। Example 8, find the diagonal of a rectangle whose length is 35 cm and breadth is 12 cm, असा एक rectangular ABCD, यह rectangle मदे, AB ही तेची breadth 12 cm, BC ही तेची length 35 cm अनि diagonal विचर ली, अपन diagonal X cm मनली, तास अपन इता लीले, let the length of diagonal of the given rectangle be X cm, मन्जे हे X cm, नव इन triangle ABC, angle ABC is of 90 degree, करन हा rectangle है, मन्जे यह अचा प्रत्यक अंगल हा, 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 किम हा, 90 degree सासनार, अपन triangle ABC सा अजर विचर केला, ता हा 90 degree सासल करन, angle of rectangle, अना शर्तिन, यह triangle मदे, आमी according to Pythagoras 13 मासा दर मनले, AC square is equal to AB square plus BC square, AB I 12, BC I 35, मासारितिन, बारात वर्ग एक्षिर्च वेचाई, पस्तिच वर्ग बाराश्य पंच्चुईस, अजिचन केली, तेरा शेकों सत्तर, आनि मघेचा square वुट गेतला X, ता हेचा square वुट गेतला 37, 37 सा square हा, 1369, मासारितिन, गेतला जागूनल, अजिस अग्यूनल of rectangle is 37 cm. Example number 9, in figure M is the midpoint of QR, angle PRQ is equal to 90 degree, prove that PQ square is equal to 4PM square minus 3PR square. हाँ ट्रेंगल है या ट्रेंगल मदे हाँ M QR चा मिड़ पॉइंट है जर हाँ QR चा मिड़ पॉइंट है तर हे अंतर MR कि महां हे अंतर QM हे QR चा निम्मा अतनार so MR is equal to half of QR चा मिड़ लगे का निम्मा एंतर प्वचर M is midpoint of QR therefore mr is equal to 1 upon 2 qr if you multiply by 2 to this side it will become qr is equal to 2 mr हे equation 1 माल now in triangle pqr pqr या triangle मदे जर मी angles जर हा 90 चाय तो पाइतागोरस चो तेरम वा पर ला तकाई linear मी बाइतागोरस तेरम pq THE square is equal to pr THE square plus qr THE square pq THE square, pr THE square, qr THE square हेड ला मी जर equation 2 मनला तरता भगा from equation 1 and 2 मंजे हे equation 1 and हे equation 2 मल्यामते तुला qr की मत इस्थिये 2 mr t जरह qr जागी तु लिनार तचा-square करनार So PQ चा-square is equal to PR चा-square plus QR चा-कि मते 2MR त्याचा हा-square. मा square दर केलात 2 चा-square 4 MR चा-square मैंने MR चा-square. अशरी तिन, PQ चा-square is equal to PR चा-square plus 4 MR चा-square, हे equation 3 जाल. Now, in triangle PRM, in triangle PRM. यह छोटे ट्रेंगल मले, minus pr चा स्क्वेर, equation 4. माता equation 3 बग, या मदे mr चा स्क्वेर तुला दिस्तोय, आन equation 4 मदे mr चा स्क्वेर ची ही किम्मत लिली. मैंजे थोड़के या इतो तु ही किम्मत लिनार. मैंजे equation 3 आनी 4 और उंका विल pq चा स्क्वेर, is equal to pr चा स्क्वेर, plus ha 4 आनी mr चा स्क्वेर, मैंजे pm चा स्क्वेर, minus pr चा स्क्वेर, ही तुलीले कान्साद. मैंता कान्सोड़व, 4 pm चा स्क्वेर, minus 4 pr चा स्क्वेर, एन चैरिषिन, pq चा स्क्वेर, is equal to ha 4 pm चा स्क्वेर, पैलां द लि-, अनी यां ची-subtraction. 4PR चा स्क्वेर मदू 1PR चा स्क्वेर गेला खल्यूर ले 3PR स्क्वेर, मोटे संकिसे चिन्दों मैंजे नेगेटिव So, PQ चा स्क्वेर is equal to 4PM चा स्क्वेर minus 3PR चा स्क्वेर, प्रूवड, धन्यवाद